तो चलिए इस वीडियो में मैं आपको बताता हूँ कि Einstein Photoelectric इक्वेशन क्या होती है। उसके बाद मैं बताऊंगा कि De Broglie Wavelength इलेक्ट्रॉन की क्या है। सबसे पहले Einstein Photoelectric इक्वेशन क्या होती है। देखो, प्लैंक क्वांटम थ्योरी के अकॉर्डिंग अगर देखो तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस जो होती हैं उनमें पैकेट्स ऑफ एनर्जी होती है, ठीक है, जिसे फोटोन या क्वांटा कहा जाता है। जो फोटोन की एनर्जी होती है वो होती है E is equal to H nu. H आपको पता है कि प्लैंक कांस्टेंट होता है और न्यू जो होता है ये फ्रिक्वेंसी होती है और ई एनर्जी फोटोन की। हम अगर किसी फोटोन को कंसिडर करें जिसकी फ्रिक्वेंसी न्यू हो, हाँ, तो उसको हम अगर किसी मेटल सरफेस के ऊपर इंसिडेंट करें तो जो एनर्जी जिसे हमने E is equal to H nu कहा फोटोन की, उसमें दो चीज़ें होंगी। नंबर वन, एक पार्ट जो है वो एनर्जी का, जो फोटोन की एनर्जी है उसका एक पार्ट यूज़ होगा इलेक्ट्रॉन्स को इंटीरियर, मेटल के इंटीरियर से उसको सरफेस पर लाने के लिए। मेटल के इंटीरियर से सरफेस पर इलेक्ट्रॉन को लाने के लिए एक पार्ट तो उसका यूज़ हुआ। ये एनर्जी जो स्पेंड हुई वो किसके इक्वल होगी, वो वर्क फंक्शन यानी कि डब्ल्यू नॉट जो है, डब्ल्यू नॉट किसके इक्वल होगा, एच न्यू नॉट, ठीक है। तो ये एनर्जी जो है वो वर्क फंक्शन की फॉर्म में जो है वो स्पेंड हो जाएगी किसके, मेटल के, जो मेटल का वर्क फंक्शन है ना डब्ल्यू नॉट, उसमें स्पेंड होगी। यहाँ पे वी नॉट जो है ना, वी नॉट थ्रेशोल्ड एनर्जी है, थ्रेशोल्ड एनर्जी वी नॉट है। थ्रेशोल्ड एनर्जी क्या होती है, मिनिमम एनर्जी जिसकी ज़रूरत होती है हमें एक इलेक्ट्रॉन को एमिट करवाने के लिए, एक इलेक्ट्रॉन को ताकि वहाँ से वो निकल सके, इजेक्ट करवाने के लिए इलेक्ट्रॉन को, वो थ्रेशोल्ड एनर्जी होती है। अब दूसरी चीज़ ये करेगी, क्योंकि मैंने कहा ना कि फोटोन के अंदर दो चीज़ें होंगी, एक पार्ट एनर्जी का जो है फोटोन का यूज़ हो जाएगा इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए, मेटल से उसको सरफेस पर लाने के लिए, और दूसरा क्या होगा कि जो बची हुई एनर्जी होगी ना फोटोन की, उसका यूज़ होगा किसके लिए, काइनेटिक एनर्जी एमिट करवाने के लिए। जो फोटोन इलेक्ट्रॉन्स हमने एमिट किया उसको काइनेटिक एनर्जी इंपार्ट करने के लिए यूज़ होगा उसका दूसरा पार्ट, ठीक है ना। जो बाकी बची एनर्जी है फोटोन की वो काइनेटिक एनर्जी देने के लिए, जो एमिटेड इलेक्ट्रॉन निकला उसको वो इम्पार्ट करने के लिए काइनेटिक एनर्जी यूज़ हो जाएगी। दूसरा पार्ट इतना पता चला। अब ई जो है यानी कि फोटोन की जो एनर्जी है, एनर्जी ऑफ फोटोन, वो किसके इक्वल होगी, work function plus kinetic energy, क्योंकि दोनों चीज़ें हुई, वर्क फंक्शन मेटल का और साथ में काइनेटिक एनर्जी। तो ई किसके इक्वल होता है, एच न्यू। यहाँ पे देखिए ये वाला ई जो है वो एच न्यू के इक्वल होता है, equal to work function H nu naught अभी हमने पढ़ा, प्लस काइनेटिक एनर्जी होती है one upon two M V square, ये तो सबको पता है, ठीक है, मास इंटू वेलोसिटी का स्क्वायर। अच्छा यहाँ से देखिए, यहाँ पे ना हम क्या कर सकते हैं कि इस एच नॉट को राइट से लेफ्ट को ले आएंगे तो वो माइनस में हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा ना। तो जब ये माइनस में हो जाए, हमने लेफ्ट लेफ्ट साइड में इसको लिख दिया, अब राइट साइड में one by two m v square, h यहाँ दोनों में से कॉमन है तो कॉमन लिख लीजिए, अंदर क्या बचा v minus nu naught, nu minus nu naught, ठीक है, which is equal to one by two m v square, ये हो गया। अब वन बाई इसको लेफ्ट वाले को राइट साइड लिख लो, राइट को लेफ्ट साइड, कोई फर्क नहीं पड़ेगा बिल्कुल। तो इसे ही कहते हैं, इस ये जो इक्वेशन बनी ना, इसी को Einstein Photoelectric इक्वेशन कहते हैं। पता चला Einstein Photoelectric इक्वेशन क्या है, इसके बारे में आपको पता चल गया। अब देखिए, अब मैं आपको बताता हूं कि De Broglie Wavelength इलेक्ट्रॉन की क्या है, De Broglie Wavelength इलेक्ट्रॉन की क्या है। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखो यहाँ पे अगर हम किसी एक इलेक्ट्रॉन को कंसिडर करें जिसका मास m हो, v उसकी वेलोसिटी हो इलेक्ट्रॉन की, जब वो एक्सेलरेट करे रेस्ट से, हाँ, पहले रेस्ट में होगा, उसके बाद एक्सेलरेशन स्टार्ट हुई, आ, इसका पोटेंशियल डिफरेंस अगर v ले लो तो क्या होगा। आ, देखो उस टाइम दो चीज़ें होंगी, एक जो काइनेटिक एनर्जी उसको मिलेगी वो होगी F one by two m v square, first equation इसको ले लीजिए। वर्क डन जो होगा इलेक्ट्रॉन के ऊपर ई वी, उसे ई वी मान लीजिए और उसको इक्वेशन नंबर सेकंड कह लीजिए। अब इक्विलिब्रियम पे क्या होगा, जो काइनेटिक एनर्जी गेन की उसने वो वर्क डन के इक्वल होगा जो कि इलेक्ट्रॉन पर हुआ। तो इसीलिए इसीलिए यहाँ पर क्या हुआ, one by two m v square जो है वो ई वी के इक्वल हो गया। अब यहाँ से जो we square है वो इधर ही रखा हमने लेफ्ट साइड और बाकी राइट साइड ले गए। वन बाई टू एम यानी कि एम बाई टू जो है उधर हम लिखेंगे टू बाई एम, तो टू बाई एम, बाकी ई वी का ई वी ही रहा। पता चला ये स्टेप कैसे हुआ? बिल्कुल सिंप्लीफिकेशन है, इसमें और कोई चीज़ नहीं है। आ, ये यहाँ से स्क्वायर था, स्क्वायर ले जाकर हमने यहाँ पर रूट बना दिया, रूट बना दिया, root of two E V upon M लिख दिया, ठीक है। अब इसको इक्वेशन नंबर थ्री मान लो, तो इक्वेशन नंबर थ्री मान ली। अब लेट करिए कि ये जो लैम्डा है, वेव लेंथ इलेक्ट्रॉन की है ये, तब जो लैम्डा होगा किसके equal, h upon m v. H क्या चीज़ होती है, Planck constant, m mass, v velocity, तो एम वी वैसे पी होता है, वो लीनियर मोमेंटम आपको पता है, ठीक है। तो इसको इक्वेशन नंबर फोर मान लीजिए। अब उसमें ये जो थर्ड इक्वेशन हमने बनाई थी कि nu is equal to root of E V upon M, इसको फोर्थ इक्वेशन जो हमने बनाई है h upon m v, lambda is equal to h upon m v, इसमें पुट करिए। पुट कहाँ कर सकते हैं, जहाँ पे न्यू होगा। ये वाली वैल्यू इस नीचे वाली इस वैल्यू में डालनी है बस। तो यहाँ पे हमने डाला, वैल्यू आ गई एच अपान, अब देखिए एम ये बाहर था ना, इसको हम अंदर ले जा सकते हैं। कैसे, अब बाहर था, अगर नंबर है तो अंदर ज़रूर स्क्वायर होगा, किसके अंदर, रूट के अंदर। तो स्क्वायर था तो स्क्वायर रूट कट के ये बाहर आया ना, तो इसलिए एम को अंदर ले जाओगे तो स्क्वायर बन जाएगा। तो ऊपर दो एम हो गए, नीचे हमारे पास एक एम ऑलरेडी था, एक एक कट गया, लेकिन ऊपर एक तो बचेगा, तो हो गया h upon two E V M. इतना पता चला। अब इनकी स्टैंडर्ड वैल्यूज़ का अगर हम यूज़ करेंगे तो हमें पता है कि एच प्लैंक कांस्टेंट जो है ये six point six into ten raise power minus thirty four होता है। ई ये जो वैल्यू होती है ई की, वो होती है one point six into ten power minus nineteen charge on electron. M is equal to nine point one into ten, ये मास जो है इलेक्ट्रॉन का, ठीक है, जो एमिट हुआ nine point one into ten power minus thirty one, तो ये इसके इक्वल हो गया। अब ओवरऑल जो इसकी वैल्यू निकलेगी, अब देखो ना इसकी इन सब वैल्यूज़ को हम पुट करेंगे, कहाँ पे करेंगे, ये जो वैल्यू निकली है ना एच अपान लेमडा की वैल्यू जो निकली है H upon two E V M, तो यहाँ पे वैल्यू इसको पुट कर देंगे तो लेमडा की वैल्यू ये आ जाएगी, ठीक है। सिंपली पुट ही किया, ये एच ई और एम की जगह, बाकी वी का वी ही रहा यहाँ पे, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई हमारे पास। अब लेमडा की वैल्यू क्या होगी, 12.27 अपान, ये सब सिंप्लीफाई, सबको जो है सॉल्व करने के बाद, सिंप्लीफाई करने के बाद ये आपके पास बचेगा रूट में वी बचेगा। तो ये लेमडा आ गया, लेमडा मतलब वेवलेंथ आ गई, इतना पता चला। आज के लेक्चर में बस इतना ही, बाकी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक एक और होगा। Okay bye.